Hello friends, Ravikant tech advice YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में मैंने बताया है दोस्तों कि किसी भी कंपनी का अगर sim आपके पास है तो idea, Vodafone, जियो, तो उसको कैसे Airtel बना सकते हैं, यानी कि MNP करके। इसकी सारी प्रोसेस इस वीडियो में मैंने बताया है दोस्तों, और बहुत ही आसान तरीके से आप इसमें MNP करके Airtel sim में जा सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो अपने एयरटेल ऐप में चलते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको एयरटेल ऐप में आने के बाद में यहाँ पर अपना जो भी पासवर्ड है उसको, पासवर्ड जो 4 अंक का होता है उसको देने के बाद आपको सबमिट कर लेना है। तो यहाँ पर सबमिट करने के बाद में कुछ इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा दोस्तों। यहाँ पर आपको sim एक्टिवेशन के लिए आपको वहाँ पर जो तीर के निशान दिखाई दे रहे हैं प्रीपेड डिजिटल, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो कुछ इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा दोस्तों। यहाँ पर आपको ऐसे ऑप्शन आएगा तो यहाँ आपको क्या क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो कस्टमर का यहाँ फ़ोटो आपको कैप्चर करना है। तो चलिए करते हैं। ये कस्टमर का फ़ोटो है। अब यहाँ पर आपको दोस्तों ब्लिंकिंग करवाना है कस्टमर का आँख को, तभी ये फ़ोटो अपने आप कैप्चर होता है। उसके बाद डन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये सबमिट हो जाती है। तो सबमिट होने के बाद में अगला स्टेप पर चलते हैं और यहाँ पर आधार कार्ड की आपको नंबर लेना होगा। तो यहाँ पर आप आधार कार्ड के लिए सेलेक्ट करेंगे वहाँ पर और फिर उसके बाद में आधार कार्ड का फ़ोटो लेना है। तो इस चक्री पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे फ़ोटो कैप्चर हो जाएगी और उसके बाद डन पर आपको क्लिक करना है। तो ये सबमिट हो जाएगी। अब बैक साइड आधार कार्ड का आपको फ़ोटो लेना है। तो चलिए बैक साइड के लिए इसको क्लिक करते हैं और ये बैक साइड का आपको फ़ोटो कैप्चर करना है। चक्री पर जैसे ही क्लिक करेंगे ये भी कैप्चर हो जाएगी। फिर उसके बाद डन पर आपको क्लिक कर लेना है। जहाँ जहाँ तीर के निशान दिखाई दे रहा होगा दोस्तों उसी स्टेप से आप चलेंगे तो आराम से आप इस प्रोसेस को कर पाएंगे। अगर किसी भी sim को आपको MNP करना है, चाहे वो किसी भी कंपनी का हो, तो इस तरह से स्टेप आपको लेना है। यहाँ दोस्तों MNP आप कर रहे हैं तो MNP पर आप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर उस MNP number को आपको डाल देना है जिसका आप port कर रहे हैं। तो यहाँ मैं आइडिया को Airtel में port कर रहा हूँ तो आइडिया के नंबर को चलिए मैं डाल देता हूँ। आप भी उसी स्टेप को करें चाहे किसी भी कंपनी का हो, यही BSNL, Vodafone, Jio सभी के लिए है। तो इसके बाद में फिर से उसी को री इंटर करना है, यानी कि वही नंबर को आपको फिर से नीचे में भी सबमिट करना है। और उसके बाद में यहाँ सबमिट करेंगे जैसे ही, फिर नीचे वाला ऑप्शन पर आपको आ जाना है। यहाँ प्लेस के लिए आप प्रीपेड आपको चुनना है, तो प्रीपेड मैं चुन लिया हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों जो port नंबर आपने निकाला होगा, अगर दोस्तों इस पोर्टिंग नंबर को आपको निकालना नहीं आता है आप कमेंट में कहेंगे तो मैं पोर्टिंग नंबर कैसे निकालते हैं इसकी वीडियो बना दूंगा। तो चलिए जो पोर्टिंग नंबर मैंने वहाँ पर निकाला था आइडिया का, वो नंबर यहाँ पर डाल देता हूँ। तो उस नंबर को यहाँ पर डालने के बाद में नेक्स्ट स्टेप पर आप चलेंगे।
और ये डेट ने जो पोर्टिंग नंबर रहता है उसके डेट भी आपको सेलेक्ट करना पड़ता है। फिर उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर सर्च करेंगे अपने sim का जिसमें नंबर नहीं रहता है, मोबाइल नंबर, और ये स्कैन करके ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगी। तो जैसे ही इस फिल होने के बाद में ये नेक्स्ट स्टेप यहाँ 0 आपको कर देना है सेलेक्ट एग्जिस्टिंग में। और उसके बाद में जो भी उसका sim, जो भी कस्टमर का एम्प्लॉय है क्या है उस आपको सेलेक्ट कर देना है। ये अनएम्प्लॉय है तो सेलेक्ट मैंने कर दिया है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको बॉक्स पर आपको क्लिक करना है। अगर सही रहा तो ये बॉक्स भर जाएगी, अगर गलत रहा तो ऊपर सिस्टम जैसे देखिए मैंने अल्टरनेटिव नंबर नहीं दिया था तो ऊपर ये लाल कलर में हो गई है। तो चलिए मैं अल्टरनेटिव नंबर दे दूँ। इस तरह का अगर किसी को आपको फिल करने में चूक हो जाती है तो वहाँ पर आपको बॉक्स पर क्लिक करने के बाद भी वहाँ पर वो चेक बॉक्स पर साइन का चिन्ह नहीं आएगा। तो इस तरह से सभी चीज़ ओके होने के बाद वहाँ साइन का चिन्ह आ जाएगा जैसे ही वहाँ पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों ये किसका है वो नंबर, उसको भी ऑन उसी का खुद का नंबर है, अलग मैंने दिया है जिस पर OTP आएगी। तो अब चलते हैं, आप बॉक्स पर आपको क्लिक करते हैं। ये सारे प्रोसेस हमने ऊपर का सही से भर लिया है इसलिए ये अपडेटिंग हो रही है। तो आप भी इसी तरह से कर लेना है। तो चलिए इसको प्रोसेसिंग होने देते हैं, वैलिडिटी, और वो फिल हो गई है, देख सकते हैं। और नीचे फिर आना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर OTP भेजना है जिस नंबर को अभी आपने अल्टरनेटिव दिया था कस्टमर का, उस OTP को नंबर को यहाँ नीचे में फिल करना होता है। तो जहाँ पर इंटर OTP लिखा है यहाँ पर हम नंबर दे देते हैं, OTP आ गया है तो। और उसके बाद में दोस्तों OTP number देने के बाद यहाँ सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है जो साइड में उसी का है। तो सबमिट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये वैलिडिटी सक्सेसफुली हो गई। अब दोस्तों यहाँ पर एजेंट जो आपका रिटेलर है तो रिटेलर के यहाँ पर फ़ोटो कैप्चर करना पड़ता है। तो चलिए हम अपना फ़ोटो कैप्चर कर लेते हैं। आप अगर रिटेलर हैं तो आप भी कैप्चर कर लें। उसके बाद डन पर क्लिक कर देना है। सही से अगर फ़ोटो हो गया तो यहाँ पर भी आँख को ब्लिंकिंग करना ज़रूरी है, तभी फ़ोटो अपने आप कैप्चर होती है। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर कैप्चर होने के बाद में अब नेक्स्ट ऑप्शन है, चलिए चेक बॉक्स पर मैं क्लिक कर दिया हूँ। उसके बाद में यहाँ पर आपके लापू sim जो है आपके एयरटेल का, उस पर एक OTP जाएगी। उसके लिए दोस्तों यहाँ पर अलाउ कर देना है और ये नंबर पर OTP चली गई है, ऑटोमेटिकली फिल हो जाती है, आपको भरने की ज़रूरत नहीं है। तो उसके बाद में जैसे ही सबमिट कर देंगे तो ये भी सक्सेसफुली अपडेटिंग हो जाएगी। ये OTP पहुंच गई है, ये भी सक्सेसफुल डन हो गया। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे देख सकते हैं, और कोई चीज़ छूटा हो तो देख लें, चेक कर लें। उसके बाद में सबमिट पर आपको क्लिक कर लें।
हो गई है दोस्तों। तो इसी तरह से आप भी कर सकते हैं अगर। धन्यवाद। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करें दोस्तों। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके जाओ। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे, आप देखें सबसे पहले। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो।